Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ लीगल टर्म्स के बारे में, जैसे कि JMFC court, ADJ court, ACJM court, CJM court क्या होता है। इन कोर्ट्स के बारे में आपने अक्सर सुना होगा, लेकिन बहुत से लोग या फिर यूं कहें कि जो नए एडवोकेट बने हैं या फिर law की पढ़ाई कर रहे हैं, ज़्यादातर को नहीं पता होता कि JMFC, ADJ, ACJM और CJM Court क्या होती हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको कोई केस करना है, उन्हें भी इन टर्म्स और कोर्ट की लैंग्वेज से दो चार होना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इन कोर्ट्स के बारे में। वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, इसलिए आखिर तक जुड़े रहिए। सबसे पहले बात करते हैं JMFC Court क्या होती है। इसकी फुल फॉर्म होती है judicial magistrate of first class, यानी कि प्रथम श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट। ये मजिस्ट्रेट किसी भी मामले की पहले सुनवाई करते हैं, यानी कि अगर कोई भी केस हो तो वो फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट के पास ही सुनवाई के लिए जाता है। अगर कोई व्यक्ति इस कोर्ट में अपराधी पाया जाता है तो फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट उसे सिर्फ तीन साल की सज़ा दे सकती है और दस हजार रुपये का जुर्माना या फिर दोनों लगा सकती है। तो ये इनकी पावर होती है। इससे ज़्यादा की सज़ा सुनाने की पावर इनके पास नहीं होती है। बारी आती है ADJ Court की। एड हम कहते हैं एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, यानी कि अतिरिक्त जिला न्यायाधीश। डिस्ट्रिक्ट जज जिसे कि हम एडीजे कहते हैं, ये जज जब सिविल मामलों की सुनवाई करते हैं तो इन्हें डिस्ट्रिक्ट जज कहा जाता है। लेकिन अगर यही जज क्रिमिनल केसेस की सुनवाई करते हैं तो इन्हें हम सेशन जज कहते हैं। ये केस पर डिपेंड करता है कि वो मैटर सिविल है या फिर क्रिमिनल है। इन कोर्टों के द्वारा जो भी फैसले होते हैं उनकी जो अपील होती है वो हाई कोर्ट में करी जा सकती है। सिविल केसेस में तो सजा नहीं होती, लेकिन जब एडीजे क्रिमिनल केसेस की सुनवाई करता है तब वो सजाए मौत या फिर आजीवन कारावास और 10 साल की सजा नहीं दे सकता, यानी कि एडीजे 10 साल से कम की सजा दे सकते हैं। अब बात करते हैं सीजेएम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की, जिसे हम हिंदी में मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कहते हैं। ये डेजिग्नेशन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट में सबसे ऊंची डेजिग्नेशन होती है। एक डिस्ट्रिक्ट में सभी जुडिशियल मजिस्ट्रेट को चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अंडर काम करना होता है, यानी कि एक जिले में एक ही सीजेएम होता है, यानी जिसे हम चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कहते हैं, और उस जिले के सभी जज उसके अंदर काम करते हैं। इनकी पावर की बात करें तो सीजेएम सजाए मौत और आजीवन कारावास की सजा नहीं दे सकता। ये सात साल तक की सजा दे सकते हैं, उससे ज़्यादा की सज़ा सुनाने की पावर इनके पास नहीं होती। तो एक जिले में एक ही सीजेएम होता है। अब जानते हैं ACJM यानी कि एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में।
जिसे हम अतिरिक्त मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कहते हैं। हाई कोर्ट के पास ऐसी पावर होती है कि वो किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट को ACJM के रूप में अपॉइंट कर सकते हैं और इनके पास भी वही पावर होती है जो कि CJM के पास यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास होती है। या, या फिर इनके पास पावर कितनी होगी ये हाई कोर्ट पर भी डिपेंड करता है। वो चाहे तो इन्हें CJM जितनी पावर दे सकता है या फिर उससे कुछ कम पावर भी इनको दे सकता है। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।